रविवार को मुंबई के मालवनी इलाके में साजित फाउंडेशन नामक समासवी संस्था द्वारा गरीब और जरुवतमन लोगों में मुफ्त राशन का बित्रण किया गया यह संस्था हर साल रमजान के मौके पर लोगों में मुफ्त नाच और अन्निखाने पिने की चीजों को बाटती रही है इस साल भी संस्था के लोगों ने जरुवत मद लोगों तक के समान पहुचाए इस आयोजन के पिछे की सोच यह है कि रमजान के मौके पर कोई गरीब भूखा न रह जाए और खास बात यह है कि इसका लाफ सिर्फ मुस्लिम लोगों को नहीं बलकि हर धर्म और चाती के लोगों को दिया गया राशन जिसे तो हम लोग हर साल हमारी संस्था की तरफ से बाटते ही है और इसलिए बाटते के हर गरीब के घर में ऐसे दो हमारी सोच यह के हर मेने बाड़े सिर्फ रमजान में नहीं बाड़े हर मेने बाड़े और यह सिर्फ रमजान में सिर्फ मुस्लिम लोगों के लिए नहीं है गहर मुस्लिम है हिंदू मुस्लिम सब एक हो सब के लिए राशन है और जिससे जो सब को बाटते है राशन और मा्शexplosion आती है, कोई चीज की कमीनी, और अन्ला काश्वकत्व चुकर है, जो हमारे मामू है, मुईदिन मामू, वो हमारे को सपोटर है, जो भी हमको मदद करते हैं, करते हैं और आज ये हमलोग से कम से 100-400 को कम से कम बाचे हैं, इंशाला आगे 300 को बाटेंगे, 300, 900, 1000 को इंशाला बाटेंगे आईजकों के सकारिक्रम के जरिये जहां जरुतमन लोगों को फाइदा पहुचाया गया नहीं एकता और भाइजारे की भी मिसाल पेश की गई निस्टॉक लाइक के लिए रोशन सिर्के की रिपोर्ट